नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Pathshala railway exam में। बच्चों, ये जो मैंने प्रश्न आपके सामने लिखा ना, ये शायद ज्यादातर बच्चों की समस्या है। अगर अभी बहुत जल्दी एएलपी और टेक्नीशियन का फॉर्म आने वाला है बच्चों, अगस्त या जून के आसपास आ जाएगा। तो बच्चों अगर आपने आईटीआई से ये फॉर्म तो डालने वाले हो तब तो आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं, किसी तरह की कोई कंफ्यूजन नहीं। लेकिन जितने भी बच्चे मैकेनिकल से डिप्लोमा या बीटेक कर रहे हैं, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, जितने भी बच्चे मैकेनिकल से डिप्लोमा या बीटेक कर रहे हैं तो बच्चों उन बच्चों के लिए सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये है कि सर मैंने मैकेनिकल से डिप्लोमा और बीटेक कर रखा है और मुझे बताइए कौन कौन सी trade चुननी है, इवन trade भी बताइए कौन कौन सी चुननी है, और ये भी आपको पता होना चाहिए कि किस trade में आपको क्या चीज ज्यादा पढ़नी है। ऐसा ना हो कि आपने ऐसी कोई trade चुन ली जिसमें आपका इंटरेस्ट ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपने जैसे फिटर चुना तो फिटर में क्या होता है कि जितने भी वर्कशॉप के टूल होते हैं वो आपको पढ़ने हैं, और आपको टूल पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है, आपको थर्मल पढ़ने में इंटरेस्ट है, आपको आईसी इंजन पढ़ने में इंटरेस्ट है, तो फिर आप ना कहीं ना कहीं धोखा कर दोगे और trade वाला जो पेपर होगा वो आपके लिए एकदम कह सकते हो नासूर जैसा बन जाएगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए और इस वीडियो में मैं आपको ये क्लियर करने वाला हूं कि मैकेनिकल वाले एक तो कौन कौन सी trade ले सकते हैं, और साथ साथ मैं ये भी बताने वाला हूं कि किस किस trade में आपको कितना कितना सिलेबस पढ़ना है। ठीक है, तो चलो फिर हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो खास तौर से जो बनाया गया है वो डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए बनाया गया है, क्योंकि सबसे ज्यादा बड़ी दिक्कत उन्हीं के साथ है। आईटीआई वालों को तो पता है कि मैंने डीजल मैकेनिक से कर रखा है, मुझे वही trade लेनी है। उनको पढ़ रखा पता है कि मैंने फिटर से कर रखा आईटीआई, मुझे फिटर वाली trade लेनी है, है ना। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं बच्चों। तो सबसे पहले ये जो मैंने पॉइंट दिखाया है आपको, ये एएलपी टेक्नीशियन की पिछली जो 2000 notification थी उससे उठाया है। देखो इसमें तीसरा और जो चौथा पॉइंट है ऐसे ही इलेक्ट्रिकल का भी है बच्चों। तो ज्यादातर बच्चों की कंफ्यूजन मैकेनिकल वाली थी, मैंने मैकेनिकल पे वीडियो बनाया, कमेंट में बताइएगा तो मैं इलेक्ट्रिकल पे भी बना दूंगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं साफ साफ लिखा हुआ है कि आप यदि मैकेनिकल से हैं और या फिर उससे रिलेटेड और भी बहुत सारी जो स्ट्रीम होती है, जैसे कि कई बार आपने देखा होगा मैकेनिकल प्रोडक्शन होता है, मैकेनिकल जो है मेंटेनेंस होता है, और भी बहुत सारे मैकेनिकल से कह सकते हो डिप्लोमा और बीटेक होता है जो अदर मैकेनिकल की स्ट्रीम होती है। तो अगर आप मैकेनिकल या मैकेनिकल की अन्य अदर स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं तो आप लोग कौन कौन सी trade ले सकते हो। फिटर ले सकते हो, मैकेनिक मोटर व्हीकल जिसको आप लिख सकते हो एमएमवी, शॉर्टकट में आपने सुना होगा। इसके अलावा आपका ट्रैक्टर मैकेनिक हो गया, मैकेनिक डीजल हो गया, टर्नर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, refrigeration and air conditioning mechanic यानी जिसको आप आरएसी trade भी कहते हैं, है ना। उसके अलावा आपका हीट इंजन हो गया, हीट इंजन के अलावा हो गया ट्रिपल एम, इसको बोलते हैं मिल राइट मेंटेनेंस मैकेनिक। मतलब अगर आपकी मैकेनिकल की trade है मैकेनिकल डिप्लोमा है या बीटेक है, तो आप इतनी सारी ट्रेडों में से किसी भी एक ट्रेड को चुन सकते हो अपना लोहा मनवाने के लिए। बिल्कुल बच्चों, लोहा मनवाने वाली बात है, क्योंकि आप जब इनमें से कोई भी एक ट्रेड चुनोगे तो आपको 75 में से कम से कम 35 प्लस नंबर लेके आना पड़ेगा। भाई 75 क्वेश्चन का पार्ट बी होगा और उस पार्ट बी में आपको कितने नंबर लेके आने पड़ेंगे, 35% नंबर लेके आने पड़ेंगे 75 में से, तब आपका पेपर जो है क्वालिफाइड माना जाएगा, अन्यथा नहीं। ठीक है। अच्छा, ये तो बात हो रही कि सर इतनी इतनी trade चुननी है। सेम तरीके से अगर आप मैकेनिकल या उससे ऑटोमोबाइल से किए हो और ऑटोमोबाइल की और भी जो हमारी अलग अलग ब्रांच चलती हैं उनसे अगर आपने डिप्लोमा या बीटेक कर रखा है तो फिर आप कौन कौन से trade ले सकते हो। तो बच्चों आप ले सकते हो वही मैकेनिक मोटर व्हीकल यानी एमएमवी, ट्रैक्टर मैकेनिक ले सकते हैं, मैकेनिक डीजल ले सकते हैं, हीट इंजन ले सकते हैं बच्चों, और आरएसी ले सकते हैं। मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर सिर्फ आपने मैकेनिकल से डिप्लोमा या बीटेक कर रखा है तो इतनी सारी ट्रेडों में से कोई भी एक trade, और अगर आपने ऑटोमोबाइल से डिप्लोमा या बीटेक कर रखा है तो इन्हीं में से कुछ trade उठाकर यहां रख दी गई। ठीक है। अब प्रश्न यह है कि कौन कौन सी ट्रेडों में आपको क्या क्या पढ़ना है, मैं आपको बता देता हूं कि कौन कौन सी trade में आपको क्या क्या चीज पढ़नी है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, अगर मैं बात करता हूं बच्चों फिटर, जैसे कि किसी बच्चों को कहना है कि मुझे फिटर लेना है, फिटर के साथ साथ मशीनिस्ट, मशीनिस्ट के साथ साथ बच्चों टर्नर, फिटर मशीनिस्ट टर्नर, इसके अलावा कह सकते हो ये हमारा हो गया, एक और trade ले लीजिए। अच्छा इसमें वेल्डर नहीं है, ठीक है, वेल्डर हमारा इलेक्ट्रीशियन में, तो फिटर टर्नर मशीनिस्ट की बात कर लेते हैं। तो अगर आप फिटर टर्नर मशीनिस्ट की बात करते हो बच्चों, तो इसमें ज्यादातर आपको जो पढ़ना होता है, मेनली मैं डिप्लोमा और बीटेक वालों के हिसाब से बता रहा हूं, इसमें मेनली आपको पढ़ना होता है प्रोडक्शन, मतलब जो आप लोग कह सकते हो मेट्रोलॉजी पढ़ा करते हो, है कटिंग टूल्स के बारे में पढ़ा करते हो, उसके अलावा और भी बहुत सारे पैरामीटर पढ़ा करते हो, जैसे कि आपने एक चैप्टर पढ़ा करते हैं जिसका नाम है आ, क्या बोलते हैं उसको, एमएमएस हो गया, मटेरियल साइंस हो गया, मटेरियल साइंस के साथ साथ हमारा लेथ मशीन के बारे में हो गया, यानी जो कुछ भी आप लोग प्रोडक्शन में पढ़ते हो, वर्कशॉप में पढ़ते हो, अरे वो सारा कुछ आपको फिटर, मशीनिस्ट और टर्नर की trade में पढ़ना पड़ेगा। बस फिटर में क्या होता है कि वर्कशॉप के टूल के बारे में ज्यादा पूछ लेता है, मशीनिस्ट, मशीनिस्ट में हमारे मशीनों के बारे में ज्यादा पूछ लेता है, जैसे lathe machine, drill machine, boring machine, mill machine, है ना, इन सब के बारे में पूछ लेगा। टर्नर, टर्नर में इन पर होने वाले ऑपरेशंस ज्यादा पूछ लेता है, टर्निंग प्रोसेस के बारे में बहुत ज्यादा डिटेल में आज चला जाता है। लेकिन इन तीनों का सिलेबस जो है बच्चों वो लगभग सेम रहता है। तो अगर आप ये तीन trade चुनने वाले हो जो ज्यादातर बच्चे चुनते हैं, तो आप ये मान के चलिए कि आपको ज्यादातर चीजें प्रोडक्शन की पढ़नी होगी।
मैं यूं कहूं हर एक चीज प्रोडक्शन की पढ़नी होगी और इंडस्ट्री के बारे में नॉलेज होना चाहिए कि इंडस्ट्री में क्या क्या चीज चलती है, है ना। इसमें से एक, एक किताब आप लोगों के डिप्लोमा में चला करती थी, आ, उस किताब का नाम था जिसमें हम लोग lathe machine, drill machine, boring machine वगैरह वगैरह पढ़ते थे वर्कशॉप के नाम से, है ना। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट होती, ठीक है। चलिए अच्छा और बात करते हैं, इसके अलावा अगर आपने डीजल मैकेनिक ट्रेड ले रखी है, ध्यान रखना, है ना, अगर आपने डीजल मैकेनिक ट्रेड रखी है, डीजल मैकेनिक, डीजल मैकेनिक के साथ साथ आपने ट्रैक्टर मैकेनिक ट्रेड रखी है, उसके अलावा आपने एक और होगा motor mechanic, mechanic motor vehicle यानी एम एम वी, ये ट्रेड लेने की सोच रखी है। तो बच्चों इन तीनों ट्रेडों में, इन तीनों ट्रेडों में 60% तो आपको फिटर पढ़ना ही होगा। बच्चों फिटर का सिलेबस जो है वो हर जगह कॉमन है, पहली बात तो याद रखना, हाँ हाँ। लेकिन इसमें 40% जो पढ़ना होता है वो ज्यादातर पढ़ना होता है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग। लेकिन जो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग आपको पढ़नी होती है ना बच्चों, वो वैसी वाली ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग नहीं पढ़नी है जो आपने डिप्लोमा बीटेक में पढ़ रखी है, न्यूमेरिकल एनालिसिस नहीं पढ़ना होता है। इसमें अंदर ना हर पॉइंट हर पार्ट के बारे में थ्योरेटिकल नॉलेज होनी चाहिए आप लोगों को, वैसे ही क्वेश्चन भी आते हैं, है ना। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं हीट इंजन ट्रेड की, हीट इंजन के साथ साथ अगर मैं बात करता हूं आरएसी ट्रेड की, है ना, हीट इंजन हो गया, आरएसी हो गया, तो बच्चों इनका भी सिलेबस लगभग सेम रहता है, बस इसमें से देखो देखा जाए तो इनका इनका सिलेबस भी लगभग सेम है। हमें इनमें ना मेनली थर्मल या फिर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के बारे में पढ़ना होता है, और थोड़ा सा कह सकते हो अगर हीट इंजन ले लिया आपने तो इंजन के बारे में ज्यादा आ जाता है। अब इंजन सिर्फ आईसी इंजन नहीं होते, इंजन तो बहुत सारे होते हैं, जैसे कि हमारा थर्मल पावर प्लांट वो भी एक तरह का इंजन होता है, है ना, ईसी इंजन भी होते हैं, थोड़ा सा थर्मोडायनेमिक के बारे में पूछ लेता है। तो बस ये समझो कि इस थ्रेड में हमारा ये वाला पोर्शन तो आना ही आना है, इसके अलावा कुछ पार्ट जो है थर्मोडायनेमिक्स का भी आएगा। और अगर आपने आरएसी ट्रेड ले रखी है, अगर आपने आरएसी ट्रेड ले रखी है तो आप ये समझो कि आपको रेफ्रिजरेशन सिस्टम के बारे में भी डिटेल में पता होना चाहिए कि वीसीसी क्या होता है, वेपर कंप्रेशन साइकिल क्या होता है, वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम क्या होता है, हैं, साइकोमेट्री के बारे में कुछ पता होना चाहिए आपको, न्यूमेरिकल एनालिसिस नहीं, सिर्फ थ्योरेटिकल, ठीक है, तो इसके बारे में पता होना चाहिए। ओके, तो मैंने ज्यादातर आपको चीजें क्लियर कर दी है कि जो कौन कौन सी ट्रेड लोगे तो आपको क्या क्या टॉपिक पढ़ने होते हैं, और यही सबसे मेन है मैकेनिकल वालों के लिए सबसे बड़ा कंफ्यूजन और सबसे बड़ा चैलेंज यही रहता है कि मैंने तो प्रोडक्शन से डिप्लोमा और बीटेक कर रखा है, मुझे कौन सी ट्रेड लेनी है। तो बस आप अपना इंटरेस्ट देखिए, अगर आपका इंटरेस्ट थर्मल की ओर ज़्यादा है, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग की ओर ज़्यादा है, तो फिर आप हीट इंजन लीजिए, डीजल मैकेनिक लीजिए, लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट फिटर की ओर ज़्यादा है, आपको प्रोडक्शन पढ़ने में अच्छा लगता है, है आपको मेटल में वो क्या बोलते हैं उसको मेट्रोलॉजी पढ़ने में अच्छा लगता है, आपको मटेरियल साइंस पढ़ने में अच्छा लगता है, आयरन कार्बन इक्विलिब्रियम डायग्राम पढ़ने में बड़ा अच्छा लगता है, वेल्डिंग पढ़ने में बहुत अच्छा लगता है, तो फिर आप लोग फिटर मशीनिस्ट और टर्नर ले सकते हैं, ठीक है। तो आई थिंक आपको मेरी बात एकदम क्लियर हो गई होगी। हालांकि एक और मैं आपको बात बता दूं, जितने भी इलेक्ट्रीशियन वाले हैं तो उनके लिए भी अगर ऐसा कोई कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट करके बताना, इलेक्ट्रिकल ब्रांच वाले, तो मैं उस पर भी वीडियो बना के आपको डिटेल बता दूंगा, ठीक है। बाकी अगर ये तीन ट्रेडों की आप तैयारी करना चाहते हो तो एप्लीकेशन पे मेरे बैचेस चलते हैं जो कि अभी डेली बेसिस पे चल रहे हैं। तो आप माई पाठशाला एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके, बच्चों माई पाठशाला एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। क्योंकि आपको ऐसा लगता होगा कि 35% ही तो नंबर लाने ले आएंगे, नहीं आते भाई, क्योंकि ये ना आईटीआई का सिलेबस है और ये डिप्लोमा और बीटेक के सिलेबस से बहुत अलग है। इवन डिप्लोमा और बीटेक का सिलेबस तो फिर भी सेम होता है, लेकिन आईटीआई का सिलेबस टोटली अलग है, इसलिए पहले से तैयारी करके रखिए। तो माई पाठशाला एप्लीकेशन पे आप ट्रेड का बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। तो आपको करना क्या है, माई पाठशाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, वहां पर आपको जो भी ट्रेड का बैच ज्वाइन करना है ज्वाइन कीजिए और कूपन कोड इस्तेमाल कीजिए योडी टेन, है ना, योडी टेन, उससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। किसी तरह की कोई दिक्कत है ट्रेड का बैच ज्वाइन करने के लिए तो मैं टीम का नंबर दे देता हूँ, तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ साठ। आप इनको बोलेंगे तो कोई भी दिक्कत होगी तो ये मेरे से भी आपकी बात करा देंगे। लेकिन अगर मुझसे फाइनल पूछा जाता कि एक लाइन में कि सर अगर आपका मैकेनिकल से डिप्लोमा या बीटेक होता तो आप कौन सी ट्रेड लेते, तो मैं तो बच्चा एक ही नाम देता और वो नाम देता बच्चा फिटर या फिर मशीनिस्ट, बस। उसका रीजन सबसे बड़ा क्या है, क्योंकि कोई भी ट्रेड में 60% फिटर मशीनिस्ट आता ही आता है। तो जब 60% फिटर और मशीनिस्ट मुझे पढ़ना ही पढ़ना है, हम्म पढ़ना ही पढ़ना है, तो बाकी पूरा ही मैं पढ़ लूं, क्या दिक्कत है। तो ये सबसे कॉमन है। हाँ, जिसका बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है फिटर मशीनिस्ट पढ़ने में, वो वो ना ले, फिर वो हीट इंजन और डीजल मैकेनिक इन्हीं को ले, ठीक है। तो आई थिंक आपको मेरी बातें एकदम क्लियर हो गई होंगी। किसी तरह का कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कीजिए और बताइए कि आपको क्या समस्या है, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल नंबर आपके सामने लिखा हुआ है, किसी तरह का कोई डाउट है, ट्रेड वाले बैच को ज्वाइन करना है या फिर आपको B S C D join करना है या फिर एल पी टेक्नीशियन का फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना है, तो आप इस नंबर पर फोन करके बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you very much.